हाई प्रेंट्स हाई लोलिग ज्यान चैनल में आपका स्वागत है हाई लोलिग सिंबस आज हम बात करेंगे डायर्शन कंट्रोल वाल की इसको स्वाट में डिसी वाल भी बोलते हैं आपने देखा होगा 4x2 डिसी वाल 4x3 डिसी वाल और उसके करिस्पांडिंग ऐसा कुछ सि तॉजिशन पोजिशन में ब्लॉच हमने यहां पर एकज़ ब्लॉच बना दिये दो ब्लॉच होगे यहां पर एज दो तिन बॉच बना दिये लग्र थे थिम पोजिशन हो भी ऑख है जिपर देह से आल इन करेगा और आउट करेगा ए चाह एबिटws मीं सिप्यмент में 4-4 प् कि अबी मदला हमारा अक्ड़ाटर को जा सुपोज अक्ड़र हमार यहां पर सिलंडर है पी प्रेशर लाइं से आल गया एक पॉर्ड को चला गया रॉडन को सुपोज फिर पिस्टेनन का हमारा टैंक को कनेक्ट हो जाएगा दोसी कंडिशन है प्रेशर लाइन बी को पिश्टैनन को जाएगा प्रेशर रॉडन हमारा टैंक को कनेक्ट हो जाएगा यहां पर यह शिंबल देख रहे होंगे यह स्प्रिंग का शिंबल्स है वह हमारा डिपेंड करता सुचेशन पर हम कैसे उसको अप्रेट करना चाह रहे हैं एक और कंडिशन होता है लग हो तो पालेट अप्रेश की हम बाद में डिस्केशन करेंगे यह फोर बाई टू डिशी वाल में तीन पोजिशन हो जाते हैं यह सॉलेनल अपरेटर सॉलेनल अपरेटर इस पर डिपन करता सुचेशन पर पहले ही बता दिया है यहां पीच्छों हमारा सेंट्रल पोजि किया है पी को टी से कनेक्ट किया है एबी पी टी सब कनेक्ट हुआ है डिपन करता है हमारा एक्षियोटर किस पोजिशन में इसको रेस्ट करवाना है वह उस पर डिपन करता है तो यह हमारा रहा All about Direction Control वाल्ट शिंबल्स की बाद थैंक्यू पर वाचिग